हेलो फ्रेंड टेरिक द्रस्चिंजी के क्विस स्रीस का आज का यह हमारा 15 नंबर का वीडियो है तो चले स्टार्ट करते हैं आज की यह वीडियो सवाल नंबर एक पुरने वाले मेढक का नाम क्या है इस सवाल का सही जवाब है उड़ने वाले मेढक का नाम होता है राकाफोरस इसकी नीचे इमेड भी दी है दोस्तों तो उड़ने वाले मेढक का नाम क्या हो जाएगा राकाफोरस चलते हैं अगले सवाल की तरफ सवाल नंबर दो प्रकाश की गती कितनी होती है इस सवाल का सही जवाब है रकाश की गती कुल 3,00,000 km प्रती सेकेंड पोती है चलते हैं अकले सवाल की तरफ सवाल लंबर 3 विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है इस सवाल का सही जवाब है विश्व का सबसे बड़ा देश है रश्या मतलब रूजदेश चलते हैं अगले सवाल की तरफ सवाल नमबर 4 सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? इस सवाल का सही जवाब है सबसे बड़े महासागर का नाम है प्रशान्त महासागर चलते हैं अगले सवाल की तरफ सवाल नमबर 5 इस सवाल का सही जवाब है इंग्लेंड देश इंग्लेंड एक ऐसा देश है जिसका संभीधान जो है यहां एक लिकित संभीधान नहीं है चलते हें अगले सवाल की तरफ सवाल नमबर 6 कबीर के गुरू का नाम क्या था? इस सवाल का सही जवाब है कबीर के गुरू का नाम था राम अनद। चलते हैं अगले सवाल की तरफ सवाल नमबर 7 चीन में सबसे पहले अपनी साखा खोलने वाला भारती बैंक कौन सा था? इस सवाल का सही जवाब है SBI जिसे हम भारती स्टेट बैंक आफ इंडिया के नाम से जानते हैं दोस्तों चीन में दी सबसे पहले अपनी साखा खोलने वाले भारती बैंक की बात करें तो इसका नाम है स्टेट बैंक आफ इंडिया चलते हैं अगले सवाल की तरफ, सवाल नमबर 8, वह कौन सा फूल है, जो 12 साल में एक बार खिलता है, इस सवाल का सही जवाब है, नील पूरूंजी नामक फूल, दोस्तों वज्ञानिक ने अपनी शोद में पाया, कि नील पूरूंजी नामक जो फूल है, यहां 12 साल में एक खिलता है चलते हैं अगले सवाल की तरफ सवाल नंबर 9 वह कौन सा प्राणी है जो नर्व होते हुए भी बच्चों को जन्म देता है इस सवाल का सही जवाब है समुद्री घुडा समुद्री घुडा एक ऐसा प्राणी है जो नर्फ होते हुए भी बच्चों को जन्म देता है चलते हैं अगले सवाल की तरफ सवाल नंबर 10 किस पेड़ के नीचे सोने से इंसान मर सकता है इस सवाल का सही जवाब है नीम का पेड़ दोस्तों आपको पता है कि रात के समय पेड़ जो है यहां कारबन डायोकसाइड मतलब सीयोटू केस्ट रिलीज करते हैं जिसके वज़य से इंसान की मौत भी हो सकती है इसलिए नीम की पेड़ के नीचे रात में सोने से इंसान मर भी सकता है चलते हैं आज के क्रिस सवाल की तरफ पहला सवाल है फांस्ती की सजा सुनाने के बार जज़ पैन की नीव क्यों के रोड बनाया था यह दोनों सवालों के जवाब आप हमें वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताएंगे दोस्तों साथी साथ वीडियो आपको कैसी लगी इसे भी कमेंट बॉक्स में टाइप करके जरू बताएं वीडियो को लाइक करना बास शेर करना ना बुलें साथी साथ चैनल क को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जनों को सब्सक्राइब जरूर कर लें और लेटेस्ट वीडियो की नोटिक्षिन पाने के लिए बैल आइकन को जरूर प्रैस करें दोस्तों आप हमाई सक इंस्टाग्राम और फेजू पेज में भी करें इसमें हम धेलो सारी जानक येमादाब